अस्सलाम वालेकुम आज हम पहुँचे हैं जी kalaswala तहसील pasrur ज़िला sialkot में और ये बहुत ही पुराना मंदिर और तालाब है। इंशाअल्लाह आपको मुकम्मल विज़िट करवाता हूँ।
आप पीछे देख सकते हैं जी, ये मंदिर चेक करें। ये kalaswala का बहुत पुराना मंदिर है। इसकी हिस्ट्री काफ़ी पुरानी है, जो आगे जाके आपको वीडियो में मैं बताऊंगा इसकी सारी हिस्ट्री। इंशाल्लाह सारी हिस्ट्री आपको बताऊंगा। ये देख लें जी मेरे पीछे मंदिर, ये आप देख सकते हैं। तो मुकम्मल अंदर का भी मैं आपको विज़िट करवाता हूँ, दिखाता हूँ जी। अब ये हवेली के अंदर आ गया ये मंदिर, तो आपको हवेली का भी विज़िट करवाऊँगा और मंदिर भी दिखाऊंगा। मंदिर के साथ एक पुराना कमरा है, वो भी आपको दिखाऊंगा, और मंदिर के साथ ही एक पुराना तालाब है, वो भी आपको दिखाता हूँ मैं इंशाल्लाह। देखें जी, बहुत सफ़र करके आए हैं यहाँ पर pasrur के आ गया जी kalaswala गांव। बड़ा सफ़र करके sialkot से हम आए हैं, बड़ी दूर से, स्पेशली इस मंदिर की वीडियो बनाने के लिए। लेकिन मंदिर के अंदर जब गए थे तो इसके अंदर ताला लगा हुआ है। हवेली से हमने इसकी वीडियो बनाई है, वो भी आप देख सकते हैं जी। ये पीछे देख लें, ये मंदिर है और ये इसके साथ एक कमरा है, उसके अंदर पता नहीं क्या पड़ा हुआ है, उसकी तो हमने वीडियो नहीं बनाई। लेकिन ये देख लें जी, इसके इर्द गिर्द खेत हैं सारे, ये आप देख सकते हैं, इसके इर्द गिर्द सारे खेत हैं। और ये मंदिर गांव के बाहर ये मंदिर है। ये जो मेरे पीछे आप देख रहे हैं, ये मंदिर गांव के बाहर है। ये देखे साथ ही ये कमरा है, ये जो दरवाज़ा है ये भी बंद है, ये दरवाज़ा भी बंद है। और इसके साथ इस जगह पर तालाब है, बहुत पुराना तालाब है। इसकी भी हिस्ट्री जानेंगे तो इंशाअल्लाह मुकम्मल वीडियो देखें, आपको इसकी हिस्ट्री का भी पता लगेगा। तो अंदर अपना मंदिर का भी आपको विज़िट करवा देते हैं इंशाअल्लाह।
लो जी, लेकर आ गया हूँ आपको अंदर। ये अंदर से आपको विज़िट करवाता हूँ। ये देखें जी आ, कितना पुराना है और ये अब इन्होंने हवेली बना दी हुई है। ये इसका साथ वाला कमरा, ये जो दरवाज़ा आपको छोटा सा नज़र आ रहा है, यहाँ से सीढ़ियाँ ऊपर जाती हैं छत पर। और वो ये जो सामने दरवाज़ा है ये अभी फ़िलहाल बंद है। और ये देखें जी हवेली के अंदर ये छोटी सी जनाब अपना जिसे पंजाबी में खुई बोलते हैं, कुआं टाइप है ये। इसके अंदर ये पंप लगा हुआ है, मोटर लगी हुई है। तो ये देखें जी लकड़ी का दरवाज़ा और ये ऊपर गुंबद, एक बड़ा गुंबद है और चार इसके कोनों पर छोटे छोटे गुंबद हैं। तो ये जनाब अपना kalaswala तहसील pasrur ज़िला sialkot में ये वाक़ है। और ये तो मैं कह रहा था कि ये मंदिर है, लेकिन ये पूछा तो ये कह रहे हैं जी ये गुरुद्वारा है। ये देखें ये हवेली, kalaswala एक तारीख़ी गाँव है। यहाँ पर सिख, ईसाई, हिंदू, खत्री, हर किस्म के, हर मज़हब के लोग यहाँ पर आबाद थे पार्टीशन से पहले। ये जी देखें उस वक़्त का लकड़ी का दरवाज़ा, और अब ये जिनकी हवेली है उन्होंने ये ताला लगाया हुआ है। अब ये इसे कमरे के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसे मिसमार नहीं किया गया, इसे तबाह नहीं किया गया कि इसे तबाह करके इसकी बिल्डिंग गिरा कर यहाँ पर कोई और बिल्डिंग तमीर की जाती, लेकिन इन्होंने इसे असली हालत में बरकरार रखा हुआ है। तो ये देखें जी जनाब, इसकी ये टॉप, ये छत है इसका, तो ये आप देख सकते हैं। ये इसका रोशनदान, इसके बाहर वाली साइड पर एक खिड़की है, वो भी मैं बाहर जाके आपको दिखाऊंगा। ये जो कमरा है, अब इस कमरे में इन्होंने अपना ज़रूरियात का सामान रखा हुआ है, जानवरों का चारा वगैरह यहाँ पर रखा हुआ है। ये सात कमरा है। ये हमारे को भाई हिंदुस्तान से अगर देख रहे हों तो उन्हें पता होगा। ये देख लें जी, ये इन्होंने अपना जानवर रखे हुए हैं, ये अपना देख सकते हैं सामने बरामदा। ये जी बाहर वाली साइड पे ये पुराना, अब इन्होंने ये जो दीवार और दरवाज़ा है ये अब चार दीवारी की है, और ये इसकी बुनियाद है, ये अब बनाई है। और ये बाहर वाली साइड से मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, बाहर वाली साइड का ये व्यू है। ये देखें जनाब उस वक़्त की कारीगरी, और ये छोटी ईंट का बना हुआ ये गुरुद्वारा है। अब ये बेहतर बता सकते हैं जी ये गुरुद्वारा ये मंदिर, जिससे भी पूछा कोई कह रहा है ये गुरुद्वारा है, कोई कहता है ये मंदिर है। और ये इसके इर्द गिर्द ये बाउंड्री बनाई हुई है इन्होंने, जिसे थड़ा कह लें। ये देखें जी उस वक़्त की अपना ये जो कारीगरी है, नक्शा निगारी है, आपको नज़र आ रहे हैं। तो इसके साथ ही बिल्कुल एक तालाब है जो उस वक़्त वो इस्तेमाल किया करते थे। अब तो ये तालाब गंदा हो गया है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें जनाब, <clears throat> ये kalaswala का जनाब अपना kalaswala बड़ा मशहूर गांव है तहसील pasrur का। ये देखें जनाब यहाँ से तो अभी तक ये बिल्डिंग कायम व दायम है, तो इसके चारों तरफ खेत हैं। ये देखें, ये उनकी इबादत गाह थी सिखों की, गुरुद्वारा। ये साथ ही ये जो तालाब है। अब तो ये देख लें जी, गली मोहल्ले का पानी यहाँ पर आता है, इस वजह से ये तालाब गंदा हो गया और इसके इर्द गिर्द झाड़ियाँ ये आप देख सकते हैं। ये गांव की बाहर वाली साइड पे ये गुरुद्वारा या मंदिर कह लें, ये मंदिर है। और ये देखें जी कितना पुराना है।
ये देखें, यहाँ से अपना ईंटें उखड़ना शुरू हो गई हैं और ये देखें जी, ये प्लस्तर, आप ये देख सकते हैं जी, ये प्लस्तर और उस वक्त जो रंग किया था, ये देखें रंग भी ख़राब हो गया, प्लस्तर भी ख़राब हो गया। ये आप माशाल्लाह से ये देखें, लेकिन अभी तक कायम दायम है। ये जनाब अपना थड़ा भी आपको दिखाया मैंने और ये देख लें, आजकल के कारीगर ऐसी बिल्डिंग्स नहीं बना सकते, ये देख सकते हैं आप। मेरा मकसद ही यही है कि मैं आपको पुरानी इमारतें दिखाऊं जो पार्टीशन से पहले की हैं। काश के कभी पार्टीशन ना होती और हमारे सिख बरादर हिंदू कम्युनिटी के लोग यहाँ पर आबाद होते तो हम उनकी इबादत का उनकी मौजूदगी में देखते तो और मज़ा आता। ये इसके इर्द गिर्द आप देख सकते हैं जी, दूर दूर तक कोई घर नहीं है, ये एक डेरा है और इसके इर्द गिर्द खेत ही खेत हैं। तो ये बिल्डिंग अभी तक कायम दायम। और ये देख लें जी लकड़ी की वो खिड़की, और मैं इस खिड़की से मोबाइल अंदर करके ये वीडियो बना रहा हूँ। ये देखें, अब यहाँ पर वो एक देगचा पड़ा हुआ है, छत के ऊपर पंखा भी लगा है। ये देखें जी जनाब, ईंटें और ईंटें दाल और चूने के साथ बनाई गई हैं, सीमेंट बिल्कुल भी नहीं इस्तेमाल किया गया और इसकी बुनियाद इतनी मज़बूत है कि काफ़ी ज़लज़ले आए लेकिन ये फिर भी अपनी असली हालत में बरकरार है। ये आप देख सकते हैं। ये इस टाइम मैं इसके थड़े के ऊपर खड़ा हुआ हूँ, जो इसका उन्होंने इसकी चारों तरफ थड़ा बनाया हुआ है उस पर खड़ा हूँ। और ये देख लीजिए इर्द गिर्द खेत ही खेत हैं। तो ये आ, काश के हम पहले आए होते तो इसकी जो हालत ठीक थी तब हम वीडियो बनाते, लेकिन चलो खैर है।